हलो स्टूडेंट्स बेलकम टी सिप संकर भाय लो जी मेरे कवर्ट फिर्ट से आप सभी का स्वागत है तो स्टूडेंट्स आज हम बात करने वाले हैं कि नीट का अप्लिकेशन फॉर्म जो है आपका दस माई तक आने वाला है ध्यान समझेगा नोटिस आई है कि अप्लिकेशन फॉर्म जो है नीट का अंडर ग्रिजूट कोर्स का जो वीडियो पोरा देखना है चैनल सब्सक्राइब करके रखना है अप्लिकेशन फॉर्म जो है वो आपको दस माई तक आने की संभावना है और दस माई से ले करके या आपको दस माई से चौथे सप्ता यानि जून के 4 वीक चौथे सप्ता तक फॉर्म भरी जाएगी ध्यान समझेगा नीट यूजी का जो फॉर्म है उग दस माई तक आने की संभावना है नोटिस आई है और NTA National Testing Agency ने कहा है कि नीट की जो फॉर्म है इसी सप्ता 10 माई तक जारी किया जाएगा संभावना दिया है वो भी कनफर्म नहीं नीट ने बताया है NTA ने सिर्फ बोला है नोटिस दिया है कि 10 माई तक अप्लिकेशन फॉर्म की नोटिस दे दिया है कि 10 माई तक फॉर्म अप्लिकेशन फॉर्म भरी जाएगी NTA के तरफ से भरने की संभावना है कि भरी जाना सुरू हो जाएगा लेकिन आई जब भरी जाएगी 10 माई से तो जून के चौथे सबता तक भरी जाएगी, पूरे दू मन्त फॉर्म भरी जाएगी, यानि मई और जुन दोनों मन्त फॉर्म भरी जाएगी, लॉकडाउन को देखते हुए, इसकी एक इजाम डेट की बात करें, तो एक इजाम डेट आपका NTA ने कहा है, कि एक इजाम जो डेट हमने न लॉकडाउन को देखते हुए, सायद डेट बढ़ाया जा सकता है, और अप्लिकेशन फॉर्म जो है, आपका 10 माई तक निकालने की संभावना दी है, कि 10 माई तक इसको निकाला जाएगा, और जुन के 34 सबता तक भरा जाएगा, क्योंकि लॉकडाउन में सभी दुकाने, इतनी भी स्टूडेंट है, फॉर्म भर लेंगे, लेकिन यहाँ डेट लॉकडाउन की अवस्था से बढ़ाया भी जा सकता है, ध्यान रखिया, फॉर्म की डेट जो है, अगर फॉर्म की डेट बढ़ जाती है, तो एक्जाम का डेट भी बढ़ाया जाएगा, कुछ दिनों के बाद ही, एक्जाम का अगर डेट एक अगेस्ट को दिया गया है, तो यह अप्लिकेशन फॉर्म का अगर डेट बढ़ता है, तो इसके अनुसार यहाँ डेट भी बढ़ाया जा सकता है, लॉकडाउन और क्रोना की स्थिती को देखते हुए, आइंटिये ने यह फैसला ल झाल 1 है, यह एक्यो देखते हुए, जच्मिकेशन धर लॉकारसद को देखते हैं, भाल कि अछेखते हैं, यह जग文। के जबसे हुए मिलंकिये यह आधे ऐल दो खूदमान को जोखते हैं, एक्यों pairs rozumically को आपाई।